हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। मैं आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी में जोरों शोरों से लगे होंगे। तो जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, जिसमें मैं बात करता हूँ vocab की एकदम बेसिक लेवल से। और जिन्हें कुछ नहीं भी आता होगा vocab में, वो पहली बार पढ़ रहे होंगे, वो भी बड़ी आसानी से vocab सीख सकते हैं और उन्हें भी vocab से प्यार हो जाएगा। ठीक है, तो अभी तक हमारी 50 क्लास ऑलरेडी हो चुकी है। आप यूं कह सकते हो कि 50 एपिसोड कंप्लीट हो चुकी है। आज हमारा एपिसोड नंबर 51 है, जिसमें हम बात करते हैं vocab की using mnemonics and picture technique. ठीक है, तो बहुत सारे ऐसे आपको वन वर्ड देखने को मिलेंगे, एंटोनिम्स सिनोनिम्स मिलेंगे, जिनको याद करना बहुत ही डिफिकल्ट हो जाता है। तो मैं क्या करता हूँ, उनका एक Mnemonics बना देता हूँ, उनके साथ पिक्चर अटैच कर देता हूँ, ठीक है, ताकि आपके लिए चीजें बड़ी आसान हो जाए। ठीक है, इसका फायदा आपको कहाँ देखने को मिलता है, तो आपको इसका फायदा exam में देखने को मिलता है। जब आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठे होते हो, जब आपके सामने वो क्वेश्चन आता है, तो आपके दिमाग में अचानक से स्ट्राइक करता है कि सर ने इस Mnemonics से ये एंटोनिम्स बताया था, इस सिनोनिम्स बताया था कि कैसे ये इसके सिनोनिम्स होंगे। ठीक है, आपको अचानक से स्ट्राइक करता है कि सर ने इस, इस इंसिडेंट के माध्यम से मुझे ये इडियम समझाया था, इस पिक्चर के माध्यम से मुझे ये वन वर्ड समझाया था। ठीक है, तो आप अपने नंबर को क्या कर लेते हो, सिक्योर कर लेते हो। ठीक है, इस क्लास में हम ना सिर्फ vocab की बात करते हैं, साथ ही साथ मैं आपको एक स्पेशल चीज बताता हूँ, वो होता है कि इंपॉर्टेंट english grammar रूल। ठीक है, तो english grammar के वो रूल बताता हूँ जिनसे क्वेश्चन आपके exam में डेफिनेटली आते ही आते हैं। ठीक है, तो हम सिर्फ इसमें सिर्फ vocab डिस्कस ही नहीं करते, उसका प्रैक्टिस भी करते हैं। और प्रैक्टिस के लिए सबसे बेस्ट होता है प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन। तो जो भी रिसेंट exam अभी कंडक्ट होते हैं, मैं उनका क्वेश्चन आपको डाल देता हूँ vocab में, और साथ साथ उसको भी प्रैक्टिस कर लेते हैं। ठीक है, तो ये कंप्लीट क्लास है english की। तो आइए शुरू करते हैं अपने क्लास को बिना देरी के, और जानते हैं कि आज का पहला वर्ड कौन सा है। ठीक है, तो vocab का सबसे पहला वर्ड आज का है डेसिमेटेड। डेसिमेटेड मतलब क्या होता है, नाश करना। ठीक है, तो ऐसे आप मान लो कि कोई भी चीज को आप डेसिमल फॉर्म में लेते जा रहे हो। ठीक है, जैसे कि 0.5 था, ठीक है, 0.5 था, आपने उसको 0.4 कर दिया, उसको डेसिमेट करते चले गए। ठीक है, तो एक ऐसा समय आता है कि वो पूरा नष्ट हो जाता है। ठीक है, तो डेसिमेटेड से याद रखना, आप किसी भी चीज को क्या करते हो, नाश करते हो उसका। ठीक है, तो उसको क्या करते हो, डिस्ट्रॉय करते हो। ठीक है, एनिहिलेटेड, डेमोलिश, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। ठीक है, तो इसके एंटोनिम्स की बात कर ले, अगर आप किसी चीज का नाश कर रहे हो तो क्या करना पड़ेगा आपको, उसका सृजन करना पड़ेगा, उसको फिर से बनाना पड़ेगा। ठीक है, तो उसके एंटोनिम्स क्या हो जाएंगे, बिल्ड, क्रिएट, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके एंटोनिम्स हो जाएंगे। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वर्ड है डिक्लेंशन। ठीक है, डिक्लेंशन मतलब होता है पतन। अगर आप डिक्लेंशन को जैसे प्रोनाउंस करेंगे, ठीक है, तो आपको एक साउंड आएगा डिक्लाइन का। ठीक है, थोड़ा सा होमोनिम्स मिल रहा है, डिक्लेंशन, डिक्लाइन, डिक्लेंशन, डिक्लाइन। तो डिक्लेंशन मतलब ही होता है डिक्लाइन, मतलब क्या होता है, पतन होना। ठीक है, तो पतन, डीके, ठीक है, अगर कोई चीज डीके हो जाए, सड़न हो जाए, कोई किसी भी चीज में सड़न होती है तो उसका क्या हो जाता है, पतन हो जाता है। ठीक है, डेटेरियोरेट, ठीक है, डेटेरियोरेट, तो डेटेरियोरेट मतलब क्या होता है? पतन होना, ठीक है, नाश होना, ठीक है। तो डिक्लेंशन के ही क्या है? सिनोनिम्स है। जैसे कि आप देख रहे होंगे इस ग्राफ में क्या आ रहा है? डिक्लाइन आ रहा है, मतलब इस ग्राफ का क्या हो रहा है? पतन हो रहा है, ठीक है। और कोई भी चीज का पतन होगा तो हम क्या कर सकते हैं, उसके Antonyms क्या हो सकता है कि हम उसमें कुछ इंप्रूवमेंट कर दे, कुछ डेवलपमेंट कर दे, तो वो क्या हो जाएगा? अपलिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इसके Antonyms क्या हो जाएंगे? इंप्रूवमेंट, डेवलपमेंट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है डेक्रिप्ट। डेक्रिप्ट मतलब क्या होता है? निर्बल, ठीक है। तो आप यहां से वर्ड उठाओ पीट, ठीक है। तो आप किसकी पिटाई आसानी से कर देते हो? जो आपसे ताकतवर हो उसकी तो करते नहीं है, जो आपसे कमजोर होता है लोग उसकी पिटाई आसानी से कर देते हैं, ठीक है। तो पीठ से याद रखना कि पिटाई कर दिया किसका, तो वो बहुत ही कमजोर था, फीबल था, निर्बल था, ठीक है। तो इसके Synonyms क्या हो जाएंगे? इनफिर्म, फीबल, ये सब क्या हो जाएंगे? इसके Synonyms हो जाएंगे निर्बल के, ठीक है। आप वीक भी लिख सकते हो, ये भी इसके Synonyms है। और बात कर ले इसके Antonyms की, तो अगर कोई निर्बल है, ठीक है, तो उसका Antonyms क्या होगा? उसको क्या बनाना पड़ेगा हमें? स्ट्रांग बनाना पड़ेगा, सॉलिड बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो Antonyms क्या हो जाएगा? स्ट्रांग, सॉलिड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट वर्ड है डेक्रेपिट्यूड। डेक्रेपिट्यूड मतलब क्या होता है? निर्बलता। अभी यहीं पर डेक्रेपिट्यूड मतलब क्या होता है? निर्बल होता है, फीबल होता है, तो उसी का एडजेक्टिव फॉर्म है निर्बलता। फीबलनेस, इन्फर्मिनिटी, डेलिकेसी, ये सब क्या हो जाएंगे? इसके Synonyms हो जाएंगे, ठीक है। अगर कोई निर्बल है तो उसको क्या प्रोवाइड करना पड़ेगा? स्ट्रेंथ देना पड़ेगा, उसको फिट बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो Antonyms क्या हो जाएगा? साउंडनेस, स्ट्रेंथ, फिटनेस, मतलब क्या वो स्ट्रांग बनाना पड़ेगा, उसमें ताकत भरनी पड़ेगी, ठीक है। और वो फिट होगा तो वो ताकतवर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट वर्ड है डेडिकेट। डेडिकेट मतलब क्या होता है? समर्पित करना, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो डिवोट, कमिट, ठीक है। आप किसी चीज के प्रति क्या होते हैं? डिवोटेड होते हो, कमिटेड होते हो, ठीक है, तो उसी को बोलते हैं डेडिकेटेड, मतलब समर्पित करना, ठीक है। और बात कर ले इसके Antonyms की, तो आप किसी चीज के प्रति समर्पित नहीं होते तो क्या करते हो? उसे होल्ड पे रख देते हो, ठीक है। तो क्या बोल सकते हो? विदहोल्ड बोल सकते हो, एलिनेट बोल सकते हो, तो ये सब क्या हो जाएंगे? इसके Antonyms हो जाएंगे, ठीक है। He talks about his teacher in his poem, ठीक है। वो अपने टीचर के बारे में अपने पोएम पे कह रहा है। क्यों कह रहा है? क्योंकि वो उसको डेडिकेट करना चाहता है, ठीक है, उनको समर्पित करना चाहता है, ठीक। I hope आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारा वन वर्ड का सेशन है, ठीक है, जिसमें आज का पहला वन वर्ड है कॉम्पैट्रियोट। कॉम्पैट्रियोट मतलब क्या होता है? हम वतन, मतलब क्या है कि people who belongs to the same country, ऐसा पर्सन जो क्या आपके अपने कंट्री, सेम कंट्री से बिलोंग करे, उसे ही बोलते हैं कॉम्पैट्रियोट, ठीक। चलिए नेक्स्ट बात कर ले।
नेक्स्ट है कंपीर। कंपीर मतलब क्या होता है? कार्यक्रम उद्घोषक, जो क्या किसी कार्यक्रम को क्या करे, स्टार्ट करे। तो कौन करता है? होस्ट होगा या फिर क्या होगा, एंकर होगा। तो वही क्या करता है, आपके कार्यक्रम को क्या करता है, स्टार्ट करता है। तो इसको बोलते हैं मास्टर ऑफ सेरेमनी, ठीक है। कंपीर को क्या बोलते हैं? मास्टर ऑफ सेरेमनी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कंप्लेसेंट। कंप्लेसेंट मतलब क्या होता है? आत्मसंतुष्ट, ठीक है। Satisfied with no desire to change और इम्प्रूव। जब आप सेटिस्फाइड हो जाते हैं, खुद से सेटिस्फाइड होते हैं कि नहीं अब मुझे कोई डिजायर नहीं है, कोई इच्छा नहीं है, मुझ में कोई भी बदलाव नहीं लाना है, ठीक है, तो उसको बोलते हैं कंप्लेसेंट। कंप्लेसेंट मतलब क्या होता है? आत्मसंतुष्ट, ठीक है। तो आत्मसंतुष्टि सबसे बड़ी चीज है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कंप्लीमेंट, ठीक है। कंप्लीमेंट, कंप्लीमेंट मतलब क्या होता है? पूरा, ठीक है, टू मेक परफेक्ट और कंप्लीट, ठीक है। किसी भी चीज को अगर कंप्लीट करता है तो उसी को बोलते हैं कंप्लीमेंट, ठीक है। और एक होता है कंप्लीमेंट, आई लगा होता है तो उसका मतलब होता है प्रेज, प्रशंसा करना। और ई वाला जो कंप्लीमेंट होता है, ठीक है, उसका मतलब ही होता है कंप्लीट करना, ठीक है। तो जैसे कंप्लीट में ई आता है, ठीक है, उसी तरह कंप्लीमेंट में ई आता है। कम जैसे प्रेज में आई आता है, कंप्लीमेंट, इस कंप्लीमेंट में आई आता है, ठीक है। तो याद रखना है, अगर आई लगा होगा तो उसका मतलब प्रशंसा करना होता है, अगर ई लगा होगा तो उसका मतलब क्या होता है, पूरक होता है, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कंपोजिटर। कंपोजिटर किसको बोलते हैं? अक्षर योजक, जो क्या करे, कंपोज करे कोई भी चीज को, वर्ड बाय वर्ड अरेंज करके एक अच्छा सेंटेंस बना दे, या पिक्चर बाय पिक्चर ऐड करके उसको एक अच्छा फोटो बना दे, या वीडियो बना दे, या किताब बना दे, ठीक है, उन्हीं को बोलते हैं कंपोजिटर, ठीक है। One who sets type for books, newspaper ETC, a person who arrange text और पिक्चर फॉर अ बुक, ठीक है। ऐसा व्यक्ति जो क्या करे, आपका किताब बनाए, ठीक है। तो किताब बनाए या फिर न्यूज़पेपर बनाए तो उसके लिए क्या करना पड़ता है, आपको टेक्स्ट को या तो अरेंज करना पड़ता है या फिर पिक्चर को अरेंज करना पड़ता है, ठीक है। और कभी-कभी टेक्स्ट और पिक्चर दोनों को अरेंज करना पड़ता है ताकि आपका एक बुक बन पाए। अगर आप कॉमिक्स बनाते हो तो उसमें टेक्स्ट और पिक्चर का उपयोग होता है, ठीक है। आप सिर्फ एक article लिखते हो तो उसमें सिर्फ टेक्स्ट टेक्स्ट अरेंज होता है, ठीक है। तो उन्हीं को बोलते हैं कंपोजिटर। उसको क्या बोलते हैं? अक्षर योजक, ठीक है। योजक मतलब होता है जोड़ना, जो अक्षरों को जोड़े, मतलब क्या है कि टेक्स्ट को जोड़े, अल्फाबेट को जोड़े, ठीक है, और एक मीनिंगफुल टेक्स्ट बने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारा इडियम एंड फ्रेजेस का सेशन है, ठीक है, जिसमें हम बात करेंगे आज का पहला इडियम क्या है, ब्लाइंड एले, ठीक है। ब्लाइंड मतलब होता है अंधा, ठीक है। और मान लो कि एले अंधा हो गया तो उसको आगे का कोई भी चीज नहीं दिखेगा, आगे का रास्ता ही नहीं दिखेगा, तो वही होता है ब्लाइंड एले का मतलब कि आगे का रास्ता न मिलना, ठीक है। A situation Which no further progress can be made, ठीक है, ऐसा सिचुएशन जहां पे आगे कोई भी प्रोग्रेस ना हो पाए, मतलब क्या होगा कि आगे कोई रास्ता ही नहीं दिख रहा, आपने कोई बिजनेस स्टार्ट किया, ठीक है, और आगे आपको लग रहा है कि कोई भी रास्ता ही नहीं है, आगे कोई प्रोग्रेस नहीं हो सकता है, तो आप क्या बोलते हो, इट्स अ ब्लाइंड एले, मतलब आगे कोई रास्ता नहीं मिलता, ठीक। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है ब्लो ऑफ फ्यूज, मतलब क्या है, आग बबूला होना, टू रिएक्ट वेरी एंग्रीली, ठीक है। तो ऐसा समझो स्टोरी की बहुत गर्मी थी, ठीक है, और क्या हो गया कि आपके घर में जहां पे भी इलेक्ट्रिशियन ने फ्यूज लगाया था वो फ्यूज क्या हो गया, ब्लो हो गया, मतलब क्या है कि फ्यूज उड़ गया। तो क्या होगा, आपको बार बार गुस्सा आ गया, आपने फ्यूज लगाया और वो बार बार क्या हो रहा था, फूक जा रहा था, ठीक है, उड़ जा रहा था, ठीक है, ब्लो हो जा रहा था, तो आपको क्या आएगा, बहुत ही तेज गुस्सा होगा। आप गुस्से से क्या हो जाओगे, आग बबूला हो जाओगे, क्योंकि एक तो गर्मी लग रही है, ऊपर से आप फ्यूज लगाते हो और फ्यूज क्या हो जाता है, ब्लो हो जाता है, ठीक है। तो यही मतलब होता है ब्लो ऑफ फ्यूज का मतलब आग बबूला होना, टू रिएक्ट वेरी एंग्रीली। चलिए नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट है ब्लो हिज टॉप, ठीक है, same like blow the fuse है, ठीक है, जैसे कि अभी पढ़ा कि ब्लो ऑफ फ्यूज, वैसा ही है ब्लो हिज टॉप, अगर आपका ऊपर का चीज उड़ जाए, ठीक है, मतलब क्या होगा, आप बहुत गुस्से में होगे तभी तो आपके ऊपर का खोपड़ा, खोपड़ी जो है वो उड़ जाएगा, ठीक है, बी वेरी एंग्री, ठीक है, ब्लो हिज टॉप का मतलब भी होता है बी वेरी एंग्री, ठीक है। अब ब्लो अप फ्यूज मतलब भी होता है टू रिएक्ट वेरी एंग्री, ठीक है, सिमिलर ही लगते हैं, ठीक है, आप देख लेना इसको, टू बिकम वेरी एंग्री। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है ब्लो वंस ओन ट्रम्पेट, ये मैं आपको बहुत बार पढ़ा रखा हूँ, ठीक है, मतलब क्या होता है, खुद की तारीफ खुद करना, ठीक है, praise oneself to boast about their achievement, ठीक है, अपनी तारीफ जब आप खुद करोगे तो क्या कहते हैं, ब्लो वंस ओन ट्रम्पेट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, देख पाएंगे इस लड़की को अपना ट्रम्पेट खुद बजा रही है, मतलब क्या, अपनी तारीफ खुद कर रही है। नेक्स्ट बात कर लें। नेक्स्ट है ब्लो ओवर, मतलब क्या होता है, बीतना या गुजरना, पास ऑफ, ठीक है। अगर कोई भी चीज हवा को ही देख लो कि वो क्या होता है, ब्लो होता है, उसके बाद क्या होता है, आपके ऊपर से चली जाती है, मतलब क्या होता है, वो चीज बीत जाती है, गुजर जाता है, ठीक है। तो ब्लो ओवर का मतलब होता है पास ऑफ, ठीक। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट हमारा पेंडोरा बॉक्स है, ठीक है। अगर आप हमारे क्लास का जुड़े होंगे तो आपको पता होगा कि पेंडोरा बॉक्स ओपन करते हैं, पेंडोरा बॉक्स को हम लोग बोलते हैं भानुमति का पिटारा। जब इसको ओपन करते, की इंसर्ट करते तो ऐसे कुछ ओपन होता है। तो जब बॉक्स ओपन होता है तो उसमें से क्या निकलता है, अगर आप हमारे क्लास के साथ रेगुलर होंगे तो आपको पता होगा कि ओपन करने पे क्या निकलता है। अगर आप न्यू हो तो मैं आपको बता दूं कि जब पेंडोरा बॉक्स ओपन होता है तो उसमें से निकलता है क्या, तो 100 गोल्डन रूल्स, किस चीज के, तो english grammar के। तो इसका यूज कहाँ आता है, for error detection and sentence improvement के लिए, ठीक है। तो एरर डिटेक्शन और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के जो भी क्वेश्चन होते हैं उनको सॉल्व करने में यूज आता है ये 100 golden rules of english grammar, ठीक है। तो एक साथ हम सारे रूल तो डिस्कस कर नहीं सकते, अगर हम सारे रूल को डिस्कस करेंगे तो बहुत लंबी क्लास हो जाएगी, ठीक है। और आप सारे रूल को एक साथ अपने दिमाग में नहीं रख पाओगे और उस पर बेस्ट क्वेश्चन भी प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे। तो इसलिए हम क्या करते हैं कि हर क्लास में एक एक रूल आपको बताता हूँ ताकि आप उस पर बेस्ट क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर ले और रूल को अच्छी तरह से समझ लें, ठीक है। तो अभी तक हमारी 50 रूल हो चुकी है, ठीक है। हमने बात कर ली थी नाउन की, प्रोनाउन की, वर्ब की, अभी हमारी एडजेक्टिव की रूल्स चल रही है, ठीक है। कि adjective like unique, ideal, perfect, complete, universal, entire, extreme, chief, full square and round, which do not admit different degree of comparison should not be compared, ठीक है। तो जैसा कि एडजेक्टिव है यूनिक, आइडल, परफेक्ट, कंप्लीट, ठीक है, यूनिवर्सल, तो इन सब के लिए ना कोई भी डिग्री ऑफ कंपैरिजन की जरूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि ये खुद में ही एक कंपैरिजन होते हैं, ठीक है। तो कहीं भी आपको यूनिक के आगे कोई भी चीज लगा दिखे या फिर आइडल के आगे कोई कंपैरिजन देखने को मिले तो आप उसको फौरन गलत कर दो, क्योंकि ये सब अलग खुद में ही एक एडजेक्टिव है, ठीक है। इनके लिए कोई कंपैरिजन की जरूरत नहीं पड़ती है। जैसे आप नहीं कह सकते हो कि यूनिक मतलब ही होता है सबसे अलग, ठीक है, तो आप उसके साथ नहीं लगा सकते हो क्या। तो जैसे कि आप सेंटेंस देख लो कि इनकरेक्ट सेंटेंस क्या है कि it is the most unique thing, ठीक है। तो यूनिक खुद ही होता है कि वो खुद में अजूबा है, ठीक है, तो उसके लिए मोस्ट या लिस्ट कुछ भी लगाने की जरूरत नहीं है। तो ये क्या हो जाएगा, हमारे लिए गलत हो जाएगा, तो हम मोस्ट को हटा देंगे और डायरेक्ट क्या हो जाएगा correct sentence, it is a unique thing, ठीक है, वह एक विचित्र थिंग है या फिर क्या है, यूनिक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आंसर का सेशन है, ठीक है। तो अभी तक हम लोगों ने cgl के 18 जुलाई की दो शिफ्ट की बात कर ली थी, ठीक है। तो आज हम बात करेंगे शिफ्ट थर्ड की, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन क्या है कि select the most appropriate meaning of the given idiom, मतलब आपको इडियम, इस इडियम का मतलब बताना है। इडियम क्या है, थ्रो थिक एंड थिन, ठीक है, बहुत ही इजी इडियम है ये, मैं आपको बता रखा हूँ। Hope during trying times, only assist during good times, weak and lonely, in good times and in bad times. फटाक से अंदर आंसर करना। इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो थ्रो थिक एंड थिन का मतलब क्या होता है, in good times and in bad time, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट कह रहा है आपको Synonyms बताना है इस वर्ड के लिए। वर्ड है अनबायस्ड, ठीक है। 10 सेकेंड मिलेंगे। डेफिनेटिव, ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव, ऑर्गेनाइजेशनल। फटाक से आंसर करना।
तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो अनबायस्ड मतलब क्या होता है? निष्पक्ष, ठीक है। इसका सही सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? ऑब्जेक्टिव, ठीक है। कोई भी चीज अगर अनबायस्ड है, निष्पक्ष है, मतलब क्या है कि वो चीज बेसलेस है, ठीक है, बेसलेस है, आप बोल सकते हो इम्पार्शियल है, ठीक है। तो ये सब क्या हो जाएंगे? इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। बात कर ले डेफिनेटिव मतलब होता है कोई भी चीज निश्चित हो, ठीक है। तो आप बोल सकते हो क्या है? सर्टेन है, ठीक है, सर्टेन है, क्या है? श्योर है, कोई भी चीज श्योर है, सर्टेन है तो क्या हो जाएगा? श्योर भी हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब क्या हो जाएगा? फिक्स्ड हो जाएगा। तो ये सब क्या हो जाएंगे? इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। सब्जेक्टिव मतलब क्या होता है? व्यक्तिपरक, मतलब क्या आपका जो पर्सनल ओपिनियन होता है वही सब्जेक्टिव कहलाता है, ठीक है। सब्जेक्टिव के और भी मीनिंग होते हैं, जैसे आप रिटर्न में लिखते हो उसको भी सब्जेक्टिव बोलते हैं, लेकिन यहाँ पे होगा व्यक्तिपरक, मतलब क्या जो आपका पर्सनल ओपिनियन है, ठीक है। ऑर्गेनाइजेशनल आपको पता ही है, ठीक है, क्या होता है? संगठनात्मक, ठीक है, जहाँ पे एक संगठन बनाते हो उसी को बोलते हैं ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, उसी से रिलेटेड है ऑर्गेनाइजेशन। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए क्या है? Being careful that every detail of something is correct, ठीक है। चार ऑप्शन है, स्क्वेमिस, फास्टीडियस, इम्प्रेग्नेबल, स्टबर्न। फटाक से आंसर करना, बहुत ही इजी है, मैं आपको करवा रखा हूं। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो इसका क्या होगा आंसर? फास्टीडियस, ठीक है। इम्प्रेग्नेबल आपको पता है अभेद, जिसको आप भेदा ना जा सके। स्टबर्न मतलब होता है जिद्दी। और स्क्वैमिस कौन होता है? स्क्वैमिस होता है सुकुमार, ठीक है, जो क्या आसानी से अपसेट हो जाएगा, अगर कोई भी चीज देखता है अपसेट हो जाता है। मान लो कि वो ब्लड देख लिया फिर भी वो अपसेट हो जाएगा, तो उसको क्या बोलते हैं? सुकुमार बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है इस अंडरलाइन वर्ड के लिए। वर्ड है एक्सप्लेन, ठीक है, बहुत ही इजी वर्ड है, चार ऑप्शन है, कलेक्ट, इलेबोरेट, कीन, ट्रबल। फटाक से आंसर करना, ठीक है। एक्सप्लेन का क्या होगा सिनोनिम। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो एक्सप्लेन का मतलब क्या होता है? व्याख्या करना, मतलब क्या होगा? इलेबोरेट करना, यही हो जाएगा इसका करेक्ट सिनोनिम। कलेक्ट मतलब क्या होता है? इकट्ठा करना, टुगेदर, ठीक है, ठीक है, गैदर करना किसी भी चीज को, ठीक है, आप पाइल अप कर लो, तो ये सब क्या हो जाएंगे? इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। इलेबोरेट करना मतलब आपको ब्रीफ में बताना, कोई भी चीज को क्या करोगे, व्याख्या करोगे तो ब्रीफ में बताओगे, ठीक है, इसको डिकोड करोगे, ठीक है। नेक्स्ट है कीन। कीन मतलब होता है उत्सुक, ईगर, ठीक है, प्रोन, रेडी, ये सब मैं आपको बता रखा हूँ, ये सब इसके सिनोनिम्स होते हैं। ट्रबल मतलब क्या होता है? मुसीबत, ठीक है, डिफिकल्टी, डिजास्टर, ये सब क्या है? इसके सिनोनिम्स है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है किसका, तो यूटिलिटेरियन का। यूटिलिटेरियन मतलब क्या होता है, ठीक है, चार ऑप्शन है, फैंसीफुल, यूजफुल, थ्रस्ट, डिस्टेस्टफुल, ठीक है, फटाक से आंसर करना है कि क्या होगा इसका आंसर। तो इसी के साथ टाइम ऑफ हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो यूटिलिटेरियन मतलब क्या होता है, जो चीज आपका यूजफुल हो, ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, यूजफुल, ठीक है। तो कोई भी चीज आपके लिए यूजफुल है मतलब क्या, उपयोगी है, तो आप इसको क्या बोल सकते हो, हेल्पफुल भी है, ठीक है। ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। फैंसीफुल मतलब क्या होता है, काल्पनिक, ठीक है, कोई भी चीज काल्पनिक है तो क्या होगा, इमेजिनरी होगा, फिक्सिशियस होगा, ये सब इसके क्या हो जाएंगे, सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है, इमेजिनरी, ठीक है, काल्पनिक है, ठीक है, तो काल्पनिक को क्या बोल सकते हो, फिक्सस भी बोल सकते हो। थ्रस्ट मतलब होता है जोर देना, ठीक है, थ्रस्ट मतलब जोर देना, तो इसको आप क्या बोल सकते हो, जॉग बोल सकते हो, और क्या बोल सकते हो, प्रोपेल बोल सकते हो, प्रोपेल भी इसका ही क्या है, सिनोनिम्स। और नेक्स्ट है डिसटेस्टफुल, ठीक है, जिसका आपको टेस्ट ही ना लगे, मतलब क्या आपका उसमें अरुचि हो, मतलब क्या होगा, अगर आपका किसी भी चीज में अरुचि होगा तो आप उससे दूर भागोगे, तो इसका क्या हो जाएगा, सिनोनिम्स, रिपल्सिव हो जाएगा, ठीक है, रिपल्सिव भी इसके क्या हो जाएंगे, सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। और क्या हो सकता है, रिपल्सिव हो गया, नेस्टी हो गया, ऑब्नॉक्सियस हो जाएगा, तो ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। मैं आपको ये सब चीज बता रखा हूँ। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है इस वर्ड के लिए। वर्ड है कॉन्सिक्वेंस, ठीक है, बहुत ही इजी वर्ड है, ठीक है, दस सेकेंड मिलेंगे। आउटकम, बिगिन, ओरिजिन, स्टार्ट, बड़ी आसानी से आप एलिमिनेट करके आंसर कर सकते हो। आज का इजी पीजी क्वेश्चन। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो कॉन्सिक्वेंस मतलब क्या होता है, परिणाम, ठीक है, तो परिणाम कैसे आएगा, तो आउटकम जो होता है, आउटकम, रिजल्ट, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जिसका करेक्ट सिनोनिम क्या हो जाएगा, आउटकम। बिगिन, ओरिजिन, स्टार्ट क्या है, आपस में सिनोनिम्स। चलिए नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट आपको वन वर्ड बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए। वर्ड क्या है, अ पर्सन हु ड्रॉज और प्रोड्यूस मैप, ठीक है, ये भी मैं आपको करवा रखा हूं, बहुत ही इजी है। चौफर, कोरियोग्राफर, कैलीग्राफर, कार्टोग्राफर, फटाक से आंसर करना, ये बहुत बार रिपीट हो चुका है ssc में।
तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो जो मैप बनाता है उसको क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं कार्टोग्राफर, ठीक है। चौफर मैंने आपको बताया रखा है कि जो प्राइवेट मोटर गाड़ी को ड्राइव करता है, ठीक है। कोरियोग्राफर जो आपको डांस सिखाता है, कैलीग्राफर जो जिसकी हैंडराइटिंग ब्यूटीफुल हो, जो कि बहुत ही सुंदर हैंडराइटिंग में लिखता है, ठीक है, उस मेथड को बोलते हैं कैलीग्राफी, और जो लिखता है उसको बोलते हैं कैलीग्राफर। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको इस ईडियम का मतलब बताना है। ईडियम है it turns out to be a blessing in disguise, ठीक। तो क्या है ईडियम? ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, ठीक है। When things get better and better when least expecting it, has a very good effect on a situation or a thing. Third option है when a simple solution solves a problem very well. Fourth है has a good effect even though at first it seems it would be bad, ठीक है। तो 10 सेकेंड मिलेंगे, फटाक से आंसर करना, ठीक है। ये मैं आपको करवा रखा हूँ, ये बहुत बार ssc ने पूछा है ब्लेसिंग इन डिस्गाइज का मतलब, ठीक है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 4 था, has a good effect even though at first it seems it would be a bad. चलिए नेक्स्ट बात कर ले। तो नेक्स्ट आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन है, ठीक है। आपको इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए वन वर्ड बताना है, ठीक है। Having too much pride in yourself and what you do, ठीक है। और कब से कब तक करना है कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। तो 5:30 पीएम से लेके सेम डे दस टेन पी एम तक बताना है, ताकि मैं आपके कमेंट को अगले दिन अगले क्लास में इंक्लूड करूँ, ठीक है। और कमेंट में स्कोर बताना ना भूले कि आपको 8 क्वेश्चन में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए, आपके कितने स्कोर आए, ठीक है। 8 आउट ऑफ आपके कितने स्कोर आए। तो आज के लिए बस इतना ही। मिल, अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और कमेंट करके जरूर बताएँ कि आपको आज का क्लास कैसा लगा, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, कुछ नया लाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।